Hi everyone, रागी एक बहुत ही versatile ingredient है और मेरा favorite भी, इससे काफी सारी recipes बनाती हूँ मैं और आज एक recipe आप लोगों के साथ share कर रहे हूँ, रागी डेट्स लट्डू, ये बहुत ही simple है और nourishing mid meal है, इसे बनाने के लिए हम एक कढ़ाई में आधा cup unmelted घी add करेंगे, जैसे घी पिघल ज उसमें हम 2 cup रागी flour add करेंगे आपको घी में रागी flour को अच्छी तरह से roast करना है और around 10-12 minutes के बाद आपको एक भीनी-भीनी सी खुश्बू आने लगेगी जिससे आपको अंदाजा लग जाएगा कि रागी flour roast हो गया है फिर आप उसे side में रख दीजे ठंडा करने के लिए और meanwhile एक grinder में 2 cup soft dates add कर दीजे हम dates को grind करेंगे और paste बनाएंगे कुछ इस थरह से तो हमारा dates का paste बिल्कुल तयार है इसे एक थाली में निकाल के रख देंगे अब इसमें हम add करेंगे रागी flour जो हमने घी में roast किया था अगर आपको इस recipe के shelf life बढ़ानी है तो आप date paste को भी घी में अलग से roast कर सकते हैं with about 1 और 2 teaspoon घी बस अब इसमें हम 4 tablespoon almond powder डाल रहे हैं अगर आप चाहें तो almond की जगा cashew powder भी डाल सकते हैं जो भी आपकी preference है flavor के लिए हम इसमें fennel powder यानि की soft का powder add कर रहे हैं आधा tablespoon अगर आपको soft पसंद नहीं है तो उसकी जगा आप 5-6 crushed cardamom का powder भी add कर सकते हैं अब सारे ingredients को mix करेंगे और इस तरह से हम लड़ू बना लेंगे तो यह हमारे ragi dates लड़ू बिलकुल तयार है आप इसे मज़े से खाईए और इसे 15 दिन के लिए आप store करके रख सकते हैं in a cool and dry place make sure आप उसे airtight container में रखें thank you so much for watching